बॉलीवुड इंडस्ट्री की फिल्म Satyam Shivam Sundaram एक आइकॉनिक फिल्म है। इसकी कहानी अलग है और ये उस दौर में बनी थी जब एक्ट्रेसेस Bold रोल्स नहीं करती थी। zeenat aman ने इस फिल्म में बहुत ही Bold रोल किया और ये रोल ऐसा था जो वल्गैरिटी की तरफ भी नहीं था, किरदार को जस्टिफाई कर रहा था। 1978 में जब raj kapoor साहब ने ये फिल्म बनाई थी तब उन्होंने इस फिल्म को zeenat aman से पहले कई सारी एक्ट्रेसेस को ऑफर किया था। इसमें हेमा मालिनी का नाम भी शामिल है और विद्या सिन्हा भी शामिल है। विद्या सिन्हा ने एक लॉन्ग डिटेल इंटरव्यू में बताया था कि आखिर उन्होंने इस फिल्म के लिए हाँ क्यों नहीं कहा, जबकि raj kapoor साहब के साथ काम करना तो हर किसी का सपना होता है। विद्या सिन्हा ने बताया कि अगर वो raj kapoor साहब की एक शर्त मान जाती तो वो आज zeenat aman की जगह Satyam Shivam Sundaram का हिस्सा होती। विद्या सिन्हा का कहना है कि raj kapoor साहब से जब इस फिल्म के बारे में उनकी मीटिंग हुई तो कहानी उन्हें बहुत पसंद आई, लेकिन जब कपड़ों की बात आई और उन्हें बताया गया कि जो लड़की है वो सुंदर नहीं है लेकिन उसे सेक्सी दिखाया जाता है थ्रू आउट, उसकी बॉडी और स्किन शो इस फिल्म में है, तब विद्या सिन्हा को कॉस्ट्यूम्स दिखाए गए और उन कॉस्ट्यूम्स को देखकर वो अनकंफर्टेबल हो गई। वो कॉस्ट्यूम्स वो नहीं पहन पाई और इसीलिए वो इस फिल्म का हिस्सा नहीं बन पाई। विद्या सिन्हा ने कहा कि अगर वो कपड़े पहनने के लिए मैं हाँ कर देती तो zeenat aman की जगह मैं होती। उन्होंने कहा कि raj kapoor साहब और मेरे ग्रैंडफादर दोनों दोस्त थे और उसके चलते ही मुझे ये फिल्म ऑफर हुई थी। हर एक्ट्रेस का ड्रीम था raj kapoor साहब के साथ काम करने का, लेकिन मेरा ये ड्रीम इस कारण पूरा नहीं हो पाया। जो ज़ीनत ने पहन लिया वो मैं नहीं पहन पाई। तो इस तरह से उन्होंने ज़ीनत की बोल्डनेस पर भी बात की थी और कहा था कि ज़ीनत उस टाइम की Bold एक्ट्रेस थी और उन्होंने ये कपड़े पहने थे। ये पहली बार नहीं हुआ है जब zeenat aman या परवीन बाबी पर किसी दूसरी एक्ट्रेस ने Bold होने की बात की हो। एक टाइम पर एक्ट्रेस माला सिन्हा ने भी zeenat aman और परवीन बाबी पर कमेंट करते हुए कहा था कि इन दोनों एक्ट्रेसेस के पास सिर्फ और सिर्फ शरीर है दिखाने के लिए, मॉडल्स हैं जैसे ये वैसे शरीर दिखाती है, एक्ट्रेस होती तो एक्टिंग भी दिखाती।